Ready start. नाटक को पश्चिम के अनेक महान या सम्मानित लेखकों का बल मिला। ऐसे लेखकों में रूस के, जर्मनी के नाम उल्लेखनीय हैं। रंगमंचीय आंदोलनों और इन लेखकों के सम्मिलित एवं अदम्य प्रयोगात्मक साहस और उत्साह के फलस्वरूप आधुनिक एकांकी सर्वथा नई, स्वतंत्र और सुस्पष्ट विधा के रूप में प्रतिष्ठित हुआ। उनकी कृतियों के आधार पर एकांकी नाटकों की सामान्य विशेषताओं का अध्ययन किया जा सकता है। सतह पर ही बड़े नाटकों और एकांकियों का आकारगत अंतर स्पष्ट हो जाता है। एकांकी नाटक साधारणतः 20 से लेकर 30 मिनट में प्रदर्शित किए जा सकते हैं, जबकि तीन, चार या पाँच अंकों वाले नाटकों के प्रदर्शन में कई घंटे लगते हैं। लेकिन बड़े नाटकों और एकांकियों का आधारभूत अंतर आकारात्मक न होकर रचनात्मक है। पश्चिम के तीन से लेकर पाँच अंकों वाले नाटकों में दो या दो से अधिक कथानकों को गूंथ दिया जाता था। इस प्रकार उनमें एक प्रधान कथानक और एक या कई उपकथानक होते थे। संस्कृत नाटकों में भी ऐसे कथानक होते थे। ऐसे नाटकों में स्थान या दृश्यकाल और घटनाक्रम में अनवरत परिवर्तन स्वाभाविक था, लेकिन एकांकी में यह संभव नहीं। एकांकी किसी एक नाटकीय घटना या मानसिक स्थिति पर आधारित होता है और प्रभाव की एकाग्रता उसका मुख्य लक्षण है। इसलिए एकांकी में स्थान, समय और घटना का संकलन अनिवार्य सा माना गया है। कहानी और गीत की तरह एकांकी की कला घनत्व या एकाग्रता और मितव्ययिता की कला है।
जिसमें कम से कम उपकरणों के सहारे ज़्यादा से ज़्यादा प्रभाव उत्पन्न किया जाता है। एकांकी के कथानक का परिप्रेक्ष्य अत्यंत संकुचित होता है। एक ही मुख्य घटना होती है, एक ही मुख्य चरित्र होता है, एक चरमोत्कर्ष होता है। पाकिस्तान की ओर से पोषित और कश्मीर में सक्रिय आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन पर अमेरिका की पाबंदी आतंकवाद के खिलाफ जारी भारत की लड़ाई को कुछ और आसान करने वाला एक ऐसा कदम है जिसकी प्रतीक्षा ही की जा सकती थी। चूँकि अमेरिका ने कुछ वक्त पहले भारतीय प्रधानमंत्री की वाशिंगटन यात्रा के दौरान हिजबुल मुजाहिदीन के सरगना सैयद सलाहुद्दीन पर पाबंदी की घोषणा कर दी थी, इसलिए यह तय माना जा रहा था कि जल्द ही उसका संगठन भी प्रतिबंध के दायरे में आएगा। पाकिस्तान आधारित आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन पर पाबंदी के बावजूद पाकिस्तान की ओर से अमेरिकी सरकार के फैसले पर जिस तरह निराशा व्यक्त की गई, उससे यही साबित होता है कि वह किस बेशर्मी के साथ आतंकियों के पक्ष में खड़ा रहता है। वह जैसे हिजबुल सरगना सलाउद्दीन के साथ खड़ा है, वैसे ही जैश ए मोहम्मद मोहम्मद के कुख्यात सरगना मसूद अजहर को भी पाल पोष कर रहा है। यह वही मसूद अजहर है जो चीन का भी चहेता बना हुआ है। आखिर पाकिस्तान और चीन किस मुंह से यह दावा करते हैं कि वे आतंकवाद के खिलाफ हैं? चूंकि यह करीब करीब तय है कि पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आने वाला है, इसलिए भारत सरकार को एक ओर जहां इसके लिए सक्रिय होना होगा कि ट्रंप प्रशासन इस्लामाबाद और रावलपिंडी को आतंकवाद का निर्यात करने के लिए अपने स्तर पर दंडित भी करें। वहीं यह भी देखना होगा कि कश्मीर में आतंकियों के साथ साथ उनके समर्थकों पर शिकंजा कसने का सिलसिला कायम रहे। आतंकियों को चुन चुनकर मार गिराने के साथ उनकी आर्थिक कमर तोड़ने का काम और तेज होना समय की मांग है। यह उल्लेखनीय है कि बीते दिनों रक्षा मंत्री ने सैनिकों को सीमा की सुरक्षा के लिए प्रेरित करते हुए उन्हें पूरी ताकत से दुश्मन को सबक सिखाने को कहा। यह आवश्यक ही नहीं, बल्कि अनिवार्य है कि घुसपैठ की ताक में रहने वाले आतंकियों के खिलाफ इतनी सख्ती बरती जाए कि वे भारत की सीमा में कदम रखने की सोच भी न सकें। उनमें भय न केवल व्याप्त होना चाहिए, बल्कि वह दिखना भी चाहिए। ऐसी ही सख्ती राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए को आतंकी फंडिंग के गोरख धंधे को नष्ट करने के मामले में भी दिखानी चाहिए। इस एजेंसी ने कश्मीर के अलगाववादियों और उनके समर्थकों के अवैध आर्थिक स्रोतों की छानबीन करते हुए जो कुछ पाया है, उससे यदि कुछ सुस्पष्ट हो रहा है तो यही कि कश्मीर में अलगाववाद और आतंकवाद एक धंधा बन गया है। विराम।